जूद आपको प्रड़ा स्टुदेंट्स, वेल्कम रेख्टोर ओनलाइन क्लासेत्त मैं सब्जेट्ट्स इनलेग्जर साइस घरिए जोदेंग। तो आपको फिगर में लिखना है नमबर में लिखना है और अगर यह नमबर में होते तो आपको उसको नमबर में लिखना पड़ता ओके जैसे कि यह हमने किया था नमबर में लिखना है आपको अभी इस तरीके से लिखना है ओके सो कुछ नमबर सेवन का यह है तो यह मैं चार्ज यह से बनाया है 300 मतलब यह बस समझने के रिए बनाया है आपको यह से नहीं बनाना है डायरेक्ट लिख सकते है आप 300, 5000, 682, 300 यहां क्या आएगा? 3 आएगा देन 5,000 कितने बोल रहा है? 5,000 3 कौन से प्लेश पे है? 100,000 प्लेश पे है 180 and 2, 82 देन हम इसको लिखेंगे कैसे? 3, 0, 5, 6, 82 और क्वामा कहाएगा? 1, 2 और 3 here is a क्वामा ओके? यह एका हो गया? ओके? देन आपको 1,000,000 C वाला देखो C हम C वाला सॉल करेंगे C 1,100, 64,200 1,000,000 कहां लेंगे? हम million के table में यहाँ one column million के column में one, ओके? देन 100,100 100,100,100 स्विर से 100 place पर, 100,000 place पर, 100, 64,000, 64,000, six and four, 64 यह 1000 place पर और four, यहाँ 10,000 place पर और यह 1000 place पर, ओके? तो 64,000 200, डाइरेक्ट क्या है? 2 यहाँ 2 and then 100, 200, 200 मतलब क्या होता है? 2 पर two zero, 200, यहाँ 10 place में कुछ नहीं है, one place में direct 200 है, ओके? सो हम यहाँ लिखेंगे, one, one, six, four, two, hundred ओके? देन क्वामा कहा देंगे? one, two, three, here is a क्वामा and then one, two, three here, क्वामा, ओके? क्या था? one million, one million, one hundred, 64,000, two hundred, ओके? done, एफ लेंगे, एफ जो hard है मैं आपको वो solve करके दे रही हूँ twenty one million, twenty one million, six hundred, one thousand, six, ओके? twenty one million, twenty one million, मतलब ten million हुआ, hundred million नहीं है, twenty one million, two and one, twenty one million, ओके? मतलब million के टेबल में आया, then six hundred, six hundred, six कोई से प्लेश पे? hundred thousand प्लेश पे? six, one million, six hundred, one, six hundred, one, मतलब ten thousand अपसेंट है, इसलिए यहाँ जीरो देंगे, six hundred, one, six hundred, one thousand, six hundred, one thousand, then six, सिर्फ six है, तो क्या करेंगे हम? hundred प्लेश पे जीरो, और ten प्लेश पे जीरो, और यहाँ six, डाइरेक्ट, ओके? कैसे लिखेंगे? two, one, six, zero, one, zero, zero, six, ओके? सो क्वामा का हाएगा? one, two, three, and then क्वामा, three, three का गुरूप बनाना है, one, two, और three, क्या था? twenty one million, six hundred, one thousand, then six, ओके? सो आपको remaining solve करना है, question number seven का, B, and then, C मैंने solve करके दिया है, D, E, और F मैंने solve करके दिया है, यह तीनों आपको, क्या है? यह तीनों आपको homework है, ओके? यह आपका homework, ओके? so, help you understand this question number seven, यह आपको अपने notebook में solve करके दिखाना है, ओके? so, मिलते हैं, next morning class में, bye, take care, and thank you!